स्वागते दुफ्तों एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल मेडिसेन रेवियू में जहां आप पाते हैं सबी दबान्यों का रेवियू तो दुफ्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हाइपर सोमिनिया यानि ज्यादा नीम आने की समस्या के बारे में इसके क्या लच्षड दिखाई देते हैं और इसके होने के क्या खारण होते हैं और इसका एलाज डॉक्टर द्वारा किस परकार से किया जाता है तो इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने बाली है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो वीडियो में सबसे प समय भी जाकर नहीं बिता सकता जो लोग हाइपर सोमनिया की समस्या से पीडित होते हैं वो कहीं भी सो सकते हैं उधारण के लिए काम के समय और यहां तक की ड्राइबिंग आद करते समय भी वे सो सकते हैं तो दुफ्तों अब बात करते हैं कि हमें इसके लक्षण क्या अधिक बढ़ जाना ध्यान लगाने में कठनाई होना बूलने की समस्या होना चिर्चरापन होना भूख में कमी होना उर्जा में कमी होना सूचने वह बोलने की गती धीमी होना जैसे कुछ लक्षण दिखाई देते हैं हाइपर्शोमिनिया के तो दुफ्तू अब बात करते हैं कि उसके होने के क्या कारण होते हैं तो उसमें रात के समय पूरी नीनद न ले पाना अधिक बजन बढ़ जाना ड्रेक्ट या सराप्त की लथ लग जाने के कारण भी हाइपर्शोमिनिया हो सकती है डिप्रेशन और हाइपो थाइरोड़ुम और किड्ने से जुड़ी बीमारों के कांड भी हाइपोर्फुमिया की समस्या हो सकती है तो दुफ्तु अब बात करते हैं कि इस का लाज डॉक्टर द्वारा किस परकार से किया जाता है तो उसमें डॉक्टर द्वारा CINES Stimulants Category की मेडिशन दी जाती है जिसमें है मोडा फिनिल टेबलेट जिसका पॉप्लो ब्रांड है मोडा लट टेबलेट दूसरी मेडिशन है मिथाइल फैनिडेट हाइडरो कलूराइट की टेबलेट जिसका पॉप्लो ब्रांड नेम है इन्सिरल टेट एसlaard टेबलेट इन में से कोई एक टेबलेट डॉक्टर दॉरा दी जाती है हाइपर सुमनिया की इलाज के लिए साथी दोस्तों, हाइपरसुम्या के इलाजके लिए डॉक्टर द्वारा कुछ एंटी-निप्रिश्यंट-मेडिशन भी दी जाती हैं जिसमें पेरक्सिंट, टेब्लिक और लीविडोपा, कार्फिडॉपा की टेब्लिक दी जाती हैं हाइपरसुम्या के इलाजके लिए तो दोफ्तो ये थी कुछ महपूर जानकारी हाइपर सुम्निया की बारे में तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सेल को सस्क्राइब जरूर कर लें तो आज की इस वीडियो में बत नहीं तो थैंक्स प्रेंट्स एंड बंदी मात्रम